नमस्कार, आप देख रहे हैं IB India news और मैं हूँ आपके साथ अरविंद कुमार सिंह। माउंट आबू स्थित पातालेश्वर मंदिर परिसर में कुटिया के बाहर साधु का शव मिला। मंदिर में आए श्रद्धालुओं ने माउंट आबू थाना पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने घटनास्थल के निरीक्षण के दौरान पाया कि साधु के शरीर पर खून लगा हुआ है। माउंट आबू स्थित पातालेश्वर मंदिर में मंदिर के महंत विष्णुदास महाराज का शव संदिग्ध हालात में उनकी कुटिया के बाहर मिला। शव मिलने की जानकारी मंदिर में लोगों के आने पर हुई। साधु के शव पर खून लगा हुआ था। मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी सरजीत सिंह, पुलिस उप अधीक्षक हीरालाल, थाना अधिकारी अंचल सिंह सहित थाना अधिकारी मौके पर पहुँचे और घटनास्थल का जायजा लिया। फिलहाल मौत के कारणों का पता नहीं चल पाया है। पोस्टमार्टम के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा। प्रथम दृष्टया मौत का कारण ज्यादा सर्दी या बीमारी का होना बताया जा रहा है। महंत को लंबे समय से अस्थमा की बीमारी का पता लगा है। महंत के शरीर पर किसी प्रकार की कोई चोट के निशान नहीं पाए गए हैं। माउंट आबू से IB India news के लिए मगनलाल प्रजापति की रिपोर्ट। राजस्थान के एकमात्र पर्वतीय पर्यटन स्थल माउंट आबू में शनिवार को पारा शून्य से एक डिग्री नीचे चला गया। हाड़ कपा देने वाली ठंड के बीच यहाँ का अधिकतम तापमान 17 डिग्री दर्ज किया गया। लगातार बर्फीली हवाओं के चलने से यहाँ के सामान्य जनजीवन पर भी इसका असर रहा। लोग दिन भर गर्म लबदों से लिपट कर अलाव तापते नजर आए। वहीं अलसुबह बगीचों की घास, गाड़ियों की छतों और कांच पर बर्फ की परतें जमी नजर पाई। तापमान में इतनी गिरावट इस सर्दी की अब तक की सबसे न्यूनतम शनिवार को दर्ज की गई है। भारतीय मौसम विभाग की अपडेट के अनुसार यह पूरा हफ्ता माउंट आबू में ताप, तापमान जमाव बिंदु के आसपास ही रहेगा, जिसके चलते साथ सर्दी का असर देखा जा रहा है। ठंड के बढ़ने के कारण लोगों की दिनचर्या में खासा असर पड़ रहा है। तो हिल स्टेशन पर घूमने के लिए आने वाले सैलानी देर सुबह तक होटलों में दुबके रहने के लिए मजबूर हैं। लोग सर्दी को भगाने के जतन में गर्म कपड़ों के अलावा और धूप का सहारा ले रहे हैं। माउंट आबू निवासी हरीश गोयल ने बताया कि रात होते ही ठंड बढ़ जाती है और पारा एक डिग्री हो जाता है। नक्की झील में बर्फ की परत जमी हुई दिखाई देती है। राजस्थान से IB India news के लिए मगनलाल प्रजापति की रिपोर्ट। माउंट आबू वन क्षेत्र में वन्य प्राणियों की शिकार करते पाए जाने पर तीन आरोपियों को वन विभाग ने गिरफ्तार किया। IB India news reporter Magan Prajapati को मिली रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रीय वन अधिकारी चुनीलाल पुरोहित के अनुसार मिले कुछ समय से क्षेत्र में वन प्राणियों का शिकार करने वाले गिरोह सक्रिय होने के होने की और शिकार कर होटलों में सप्लाई किए जाने की शिकायतें मिल रही थी, जिस पर वन विभाग की ओर से अलग अलग दो दलों में कर्मचारियों को तैनात कर गश्त बढ़ा दी गई, जिस पर शनिवार देर शाम एसीएफ सुभाष चंद्र के नेतृत्व में सहायक वनपाल मोहन राम चौधरी, वनरक्षक राजेश बिश्नोई, स्वरूप आराम देवी सहित समीप दबिश दी। जब तीन लोगों को संदिग्ध अवस्था में घूमते पाया गया, जिनमें पूछताछ करने पर खरगोश का शिकार करना स्वीकार किया। इनकी निशानदेही पर मृत खरगोश बरामद कर पिथौरागढ़, उत्तराखंड, हाल माउंट आबू निवासी कमलेश आर्य, हिमांशु योगेश आर्य को गिरफ्तार किया। वन विभाग की प्रारंभिक पड़ताल में सामने आया है कि तीनों आरोपी अन्य लोगों के साथ मिलकर वन्य प्राणियों का शिकार कर होटलों में सप्लाई करते थे। ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें IB India news पर। अब चाहेंगे इजाजत, नमस्कार।